Hello students, welcome to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं SP important questions Maharashtra board 2022। तो इस वीडियो के आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हमने Economics और OCM के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बना चुके हैं, तो आपको वो वीडियोस देखनी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो पहले तो हम अपना Paper pattern देख लेते हैं 2022 का कैसा होने वाला है Paper pattern. रुको एक मिनट। तो देखो ये हमारा Paper pattern है। तो क्या करना है आपको, क्वेश्चन नंबर 1 ये रहेगा ऑब्जेक्टिव्स, और जैसा कि आपको पता है ऑब्जेक्टिव्स में आप 20 मार्क्स ईजिली गेन कर सकते हो। देखो यहाँ पर पूरे जे तक दिए गए हैं सब पॉइंट्स, ए से लेकर जे तक। इसमें से सिर्फ कोई भी four, any four will be asked, तो कोई भी 4 पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में। तो आपको क्या करना है, पूरे बुक में जितने भी ऑब्जेक्टिव्स है एक्सरसाइज में सभी अच्छे से पढ़ लेने हैं। और पास्ट, पास्ट ईयर्स के जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं ना, सपोज टू फोर, 2014 से लेकर 2019 या 20 तक, उसके सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आपको पूरा अच्छे से पढ़ने हैं। तो ऐसा भी होता है कि रिपीट आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स, तो आपको वो प्रीवियस ईयर्स के पे-, पेपर्स कहाँ से मिलेंगे मैं आपको बता देता हूँ। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी telegram की, हमारे चैनल की, तो आप उस telegram चैनल पर जाकर ज्वाइन हो जाओगे अगर उस लिंक पे क्लिक करोगे तो। और वहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट्स के प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं सभी हमने अपलोड कर दिए हैं। और आपके लिए 2022 में किस थोड़ा सा Paper pattern चेंज हुआ है ना, अभी जो, जो हम ये देख रहे हैं ना स्क्रीन पे, वो 2022 का Paper pattern है। तो ना सैम्पल पेपर हम, हमने अपलोड कर दिए हैं 2022 में, कैसे, कैसे Paper pattern के हिसाब से कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको वहाँ पे सब सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर्स भी मिल जाएंगे। तो आपके, आपको वो प्रैक्टिस करने के लिए बहुत ही अच्छा है, तो आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। तभी हम आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे। आपको पूरा का पूरा एक्सरसाइज के एमसी ये ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन पढ़ने हैं। और क्यों ये पूरे के पूरे पढ़ने हैं, देखो यहाँ पर 20 मार्क्स आपको मिल रहे हैं। कोई भी 4 पूछे जाएंगे तो फाइव, फाइव को 4 बार हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाता है 20। ओके, तो फिर 20 मार्क्स का आने वाला है ऑब्जेक्टिव्स। तो आपको 20 मार्क्स में से कोई भी मार्क्स लॉस नहीं करना है, तो आपको अच्छे से पूरा ऑब्जेक्टिव्स पढ़ना है। अगर लॉस भी हो जाता है एक दो, आप पूरा करेक्ट तो नहीं लिख पाओगे अगर बाय चांस, तो भी आप बहुत ही ईजिली अच्छे मार्क्स ला सकते हो। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आगे बताने वाला हूँ, तो पू-, वीडियो पूरी एंड तक देखना। और आपको क्या करना है, देखो हमारे, हम आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। तो फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, state any 4 factors affecting fixed capital requirement. ये फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नोट कर लीजिए।
और सेकेंड वन है state the importance of corporate finance. Third, state the factors determining working capital requirements. ये पूरा आपको अच्छे से करना है। और fourth one is what is global depository receipt. Fifth, explain the features of bonds. ऐसे करके सिक्स देखो आप, what are the what are share and explain its features. तो देखो शेयर के ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपको अच्छे, तो आपको अच्छे से करना है। हमने कुछ क्वेश्चंस दिए शेयर के ऊपर, जैसे कि seventh one, what is an equity share. Equity share क्या होता है आपको बताना है और उसके फीचर्स भी बताना है, explain it features. Question number eight, explain the different types of preference shares. Preference shares के डिफरेंट टाइप्स आपको बताने हैं। Question number nine, what are preference shares, state its features. Okay, अब टेंथ वन है हमारा, explain the statutory provisions for the allotment of shares. Eleventh, state the contents of share certificate. Twelfth, state the general principles और rules for allotment of shares. Question number thirteen, what is debenture. Debenture क्या होता है आपको बताना है वो, और discuss the different types of debentures, और उसके टाइप्स भी बताने हैं आपको। ओके, अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो। Question number fourteen, define debenture and explain the features of debentures. उसके फीचर्स बताने हैं। तो आप यहाँ पर what is debenture पढ़ लेते हो तो यहाँ पर आपको डिफाइन डिबेंचर वही हो जाएगा, आप यहाँ पर भी वो लिख सकते हो। Question number fifteen, explain sorry briefly explain the provisions of the Companies Act 2013 for the issue of debentures. Okay, question number fifteen ये भी आपको अच्छे से पढ़ लेना है। देखो ये ब्रीफ में इसको अच्छे से पढ़ना है आपको। तो बहुत से बच्चों के माइंड में क्वेश्चन रहता है कितने पॉइंट कितने पॉइंट्स हमें लिखने चाहिए आंसर में। तो अगर फोर मार्क का क्वेश्चन आया तो आपको फाइव पॉइंट्स लिखना है, जितने मार्क का क्वेश्चन आएगा उससे एक ज़्यादा पॉइंट लिखना है मैक्सिमम, या फिर आप फोर भी लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि एक पॉइंट रहता है, एक एक पॉइंट पे एक मार्क्स रहता है। तो आपको फाइव पॉइंट्स लिखोगे फोर मार्क्स का रहेगा तो बहुत ही आपने सही लिखा है, और ज़्यादा पॉइंट्स लिखने जाओगे आप तो आपके पेपर्स भी छूट सकते हैं। तो फाइव पॉइंट्स इनफ है फोर मार्क के लिए। अगर क्वेश्चन आता है एट मार्क का तो आपको नाइन पॉइंट्स लिखने हैं, नाइन टू टेन। तो हम आगे बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक हमने देखा था। Question number sixteen, explain any four functions of stock exchange. Question number seventeen, what is book building method. 18, explain the amount of deposits that different types of companies can collect by way of deposits. Okay, question number 19, state the contents of circular or advertisement for deposit. Question number 20, explain any four advantages of depository system to investor. तो यहाँ पे कोई भी फोर एडवांटेजेस बताना है आपको।
Question number 21, explain DP as the constituent of depository system. Question number 22, explain the features of interest. Question number 23, explain the rules governing unpaid and unclaimed dividend. Question number 24 है हमारा, the capital market is for the corporate sector. Question number 25, the dividend is paid out of the profits of the company. Approval of members is not needed for interim dividends. Question number 27, interim dividends cannot be paid out of free reserves. तो देखो ये question number 28, financial markets act as a link between investors and borrower. तो ये सब, ये सब वो जो क्वेश्चन है ना, ऐसे interim dividends can not be paid out of free reserves, तो ये इस, इस क्वेश्चन नंबर में आ सकता है। आप देखो paper pattern में देख सकते हो, जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इसमें पूछे जा सकते हैं ऐसे questions. Okay, question number 29, stock exchanges work for the growth of the Indian economy. Question number 30 है हमारा, the securities and exchange board of India SEBI is the regulator for the securities market in India. Question number 31, fixed capital state stays in the business almost permanently. Justify वाले क्वेश्चन में आ सकता है। Equity shareholders are real owners and controllers of the company. Question number 33, the bondholder is a creditor of the company. 34 है हमारा, equity share capital is risk capital. 35, the board of directors can refuse the transfer of shares. 36, a company has to create a charge on its asset for issuing secured debentures. Question number 37, all companies cannot accept deposits from the public. Question number 38, there is a limit or restriction on the amount that a company can collect as deposits. 39, second last question है, depository system results in reduced time, cost and efforts. 40, last one, electronic holding of securities is safer than physical holding. तो आप इतना 40 या क्वेश्चंस कर लेते हो तो आप बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो आपको इतना ही नहीं करना है, मैं आपको और बता रहा हूँ आपको क्या करना है। तो देखो पहले तो मैं आपको paper pattern पे लेके चलता हूँ फिर से। ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है ना, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 2 और 3, एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स और कॉन्सेप्ट्स। तो हमारी टेक्स्ट बुक में हम देख सकते हैं देखो, एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स और कॉन्सेप्ट्स। तो आपको क्या करना है, ये ऐसा जो क्वेश्चन है ना, जितने भी चैप्टर है सभी के एक्सरसाइज में से आपको पढ़ लेना है। देखो ये पढ़ना बहुत ही ईजी है क्योंकि ये दो मार्क के ही आते हैं। देखते हैं कितने मार्क का आता है। देखो एक क्वेश्चन रहता है दो मार्क का। देखो आपको सिक्स क्वेश्चंस आएंगे, उसमें से सिर्फ फोर लिखने रहेंगे। अब पूरा का पूरा आप अगर फोर लिख देते हो तो आपको एट मार्क्स मिल जाएंगे। ओके, तो आपको ये पढ़ना इजी है। दो दो पॉइंट्स रहते हैं, आपको दो दो पॉइंट्स ही पढ़ने हैं, उससे ज़्यादा मत पढ़ो, एक्सरसाइज के पढ़ो, इतना क्लियर है। अब आप ये पढ़ लेते हो तो आपको इसके नीचे जो दिख रहा है question number third, study the following case और situation and express your opinion. तो ये भी सेम टेक्स्ट बुक के पीछे रहेगा। Question number three, study the following case और situation and express your opinion. तो जो टेक्स्ट बुक के पीछे देखो इसमें दो क्वेश्चन है, ये भी आप पढ़ लेना ऐसे टेक्स्ट बुक के पीछे से। तो आप अगर इतना पढ़ लेते हो और मैंने जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया, तो अभी आपको मैं डिफरेंस डिस्टिंग्विश बिटवीन के ऐसे क्वेश्चंस देने जा रहा हूँ जिसमें से क्वेश्चन आएंगे आएंगे। अगर आप उतना कर लेते हो तो पूरा का पूरा डिस्टिंग्विश बिटवीन अटेंड कर सकते हो। और ये सब तो आपने अटेंड कर ही दिया, मैंने आपको बताया था ऑब्जेक्टिव्स और क्वेश्चन नंबर टू थ्री अभी मैंने आपको बताया फोर, और आंसर इन ब्रीफ मैंने जितने भी क्वेश्चन अब तक दिए इंपॉर्टेंट में फोर्टी क्वेश्चंस, उसमें से कुछ आंसर इन ब्रीफ में आएंगे और कुछ जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स और आंसर द फॉलोइंग, ये तीनों में आएंगे। अब हमारा बचा लेटर राइटिंग, लेटर राइटिंग बचा हमारा और बचा डिफरेंस बिटवीन। तो मैं आपको इन इनके क्वेश्चंस ऐसे देने वाला हूँ, उसमें से आएंगे तो आपको उतना कर लेना है अच्छे से, और उतना आप कर लोगे तो आपको क्या करना है, आपको आपने sp का मतलब बहुत ही अच्छे से आपने स्टडी कर ली, उतना होने के बाद आप बचे हुए क्वेश्चंस भी पढ़ सकते हो। ओके, लेकिन आपको प्रायोरिटी देना है पहले इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे, क्योंकि अभी कम टाइम बचा हुआ है बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर अब हम लेटर राइटिंग देखेंगे, जैसे कि हमारे paper pattern में हम देख सकते हैं लेटर राइटिंग, ये क्वेश्चन नंबर सेवन, तीन क्वेश्चन आएंगे, दो दो अटेंड करने होंगे, एक क्वेश्चन रहेगा फाइव मार्क का, तो दो क्वेश्चन हो जाते हैं टेन मार्क के। ओके, देखो लेटर राइटिंग में मैंने टोटल सेवन क्वेश्चन दिया हूँ, सेवन क्वेश्चन आप पूरा अच्छे से कर लो तो आप लेटर राइटिंग इजिली अटेंड कर सकते हो। फर्स्ट है write a letter to the share holder regarding the issue of bonus shares. और जो sp सब्जेक्ट है, अगर आपने sp लिया है तो sp सब्जेक्ट में मेन लेटर पे भी फोकस ज़्यादा करते हैं आप कॉलेज में या क्लासेस में, तो आपको लेटर आता ही होगा। Question number second, write a letter to the member for the issue of the share certificate. Third one is draft a letter to the depositor informing him about payment of interest electronically.
Fourth one is write a letter to the depositor regarding the renewal of his deposit. Fifth, draft a letter of allotment to the debenture holder. Sixth one is draft a letter to the debenture holder informing him about the redemption of debentures. Last one is write a letter to the debenture holder regarding payment of interest through an interest warrant. तो आपने अभी ये पूरा इतने लेटर कर लिए हैं, तो अब अब लेटर तो आपने कर लिए, अब क्या बता, बताना बचा हुआ है हमारा डिफरेंस बिटवीन, यहाँ पे डिस्टिंग्विश बिटवीन बचा हुआ है हमारा, तो वो भी देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसके डिफरेंस बिटवीन के। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा डिफरेंस बिटवीन का, fixed capital and working capital. Second one is own capital and borrowed capital. Third one is share and debenture. Okay, fourth one is equity shares and preference shares, right shares and bonus shares. Sixth one is transfer of shares and transmission of shares. Seventh, dividend and interest. Eighth, final dividend and interim dividend. Ninth one is money market and capital market. अब लास्ट जो है हमारा डिस्टिंग्विश बिटवीन का वो है primary market and secondary market. तो आपको जित मैंने जितने भी क्वेश्चंस दिए आपने नोट किए होंगे। ओके, तो ये सभी क्वेश्चंस को आपको प्रायोरिटी देना है, आपको पहले ये सभी क्वेश्चंस पढ़ने हैं। ये सभी क्वेश्चंस पढ़ के हो जाते हैं तब आप बचे हुए क्वेश्चंस भी आपको कर लेने हैं। तो आप बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओगे अगर आप ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करते हो तो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, उन्हें भी इंपॉर्टेंस बताइए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and don't forget to like, subscribe and share.